Hey everyone, I am Dipankar and welcome back to my channel. तो सबसे पहले तो सॉरी बहुत दिनों से वीडियो नहीं आया क्योंकि फेस्टिव सीजन था तो थोड़ा तो बिजी हो गया था। और मेरे चैनल में एक आर्ट कंपटीशन भी चल रहा है, तो अगर आप लोगों ने वो नहीं देखे हो तो जल्दी जाके देख लेना इस वीडियो के बाद। तो बैक टू द टॉपिक, तो आज बहुत दिन बाद फिर से मैं Loomis method के ऊपर एक demonstration वीडियो लाने वाला हूँ, जहाँ पर मैं डिटेल में समझाऊंगा कि कैसे आप लोग जो रेफरेंस फोटो है उसके ऊपर प्रोपोर्शन लाइंस ड्रॉ कर सकते हो और उसको देखकर पेपर में Loomis method से Virat Kohli का ये वाला पोर्ट्रेट ड्रॉ कर सकते हो। पूरा जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो एंड तक ज़रूर देखना और अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। सो चलो शुरू करते हैं। सो, यहाँ पर जो रेफरेंस फोटो है वो है ये, आप लोग देख सकते हो। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग ज़रूर डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पर जो ऐप इस्तेमाल होगा Loomis method के लिए वो है hipaint। ये आप लोगों को एंड्रॉयड, आईओएस, फ़ोन, आईपैड किसी भी प्लेटफॉर्म में मिल जाएगा। यहाँ पर मेरे स्क्रीन बड़ा है आईपैड में, इसलिए मैं आईपैड में दिखा रहा हूँ, पर आप लोग फ़ोन में भी कर सकते हो। और कैसे hipaint ऐप को डिटेल में यूज़ करते हैं उसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा या फिर मेरे चैनल में पॉपुलर वीडियोस में आप लोगों को मिल जाएगा वो। ओके, तो देखो जो वीडियो जो रेफरेंस फोटो है वो मैंने यहाँ पर ले लिया है। अब काम शुरू करेंगे। सो, यहाँ पर एक न्यू लेयर क्रिएट करके मैं बाकी जो प्रोपोर्शन लाइंस है वो ड्रा लूँगा। यहाँ पर पेन टूल से मैं यहाँ पर ड्राइंग कर रहा हूँ। तो शेप्स में जाके एक वर्टिकल लाइन लूँगा और वर्टिकल लाइन कहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ, देखो फेस के मिडिल से, जहाँ से आईब्रोज जॉइंट होता है, नाक के मिडिल से, लिप्स के जो मिडिल से वहाँ से जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो फेस है वो थोड़ा थ्री फोर्थ साइड में है तो फेस ऐसे एंगुलर दिख रहा है, ठीक है। तो वो लाइन को आप लोगों को ठीक से देना है। ये लाइन एकदम वर्टिकल नहीं होगा, थोड़ा एंगुलर होगा क्योंकि फेस ही एंगुलर है और साइड में है, ठीक है। तो ये हो जाने के बाद अब एक सर्कल ड्रॉ करना है। शेप में जाओ, एक नया लेयर बनाओ, एक नॉर्मल सर्कल बनाओ और उसे ऐसे ट्रांसफॉर्म करते हुए बाद में सही जगह पर बिठाओ। एक ही बारी में सही जगह पर बिठा नहीं पाओगे, तो पहले एक सर्कल बनाओ, उसके बाद ऐसे मूव करके ट्रांसफॉर्म करके उसको ऐसे ठीक जगह पर बैठाने की कोशिश करो। तो यहाँ पर सर्कल कहाँ पर होगा, ऊपर का स्कल का जो कर्व है वो नोटिस करो। यहाँ पर फोरहेड के पोर्शन से और कानों के पीछे के पोर्शन से देखो कहाँ पर फेस ख़त्म हो रहा है, वही स्कल का एकदम ऊपरी वाला कर्व है। तो वो कर्व को आप लोगों को सर्कल के कर्व के साथ मिलाना है, जहाँ पर मिल जाएगा वहाँ पर ही सर्कल होगा और नीचे की तरफ थोड़ा ही रह जाएगा, क्योंकि Loomis method में देख सकते हो आप लोग कि सर्कल के अंदर छः डिवीजन होता है वर्टिकली और जो सातवां डिवीजन है वो बाहर होता है। यहाँ पर भी सेम है, लिप्स जितने दूर तक है वहाँ तक सिक्स डिवीजन होगा और लिप्स के नीचे जो चिन तक एरिया है वो है सातवां डिवीजन, वो सर्कल के बाहर होगा। अब देखो सर्कल तो हो गया, अब सर्कल के अंदर और एक सर्कल ड्रॉ करना है और वो कहाँ पर होगा, ऐसे साइड में, क्योंकि यहाँ पर मैं साइड एंगल में फेस ड्रॉ कर रहा हूँ। तो फेस का मतलब फेस का जो स्कल है वो उसका जो साइड वाला पोर्शन है वो ऐसे वर्टिकली कट डाउन रहता है, तो वो जो वर्टिकल कट है वो दिखाने के लिए एक छोटा स्कल बनाना होगा। और वो कहाँ पर होगा, जहाँ पर आईब्रो का एंगल चेंज होता है, तो वहाँ पर ही हमें एक ऐसे सर्कल बनाना है। सर्कल थोड़ा ऐसा ओवल शेप में भी हो सकता है। ये हो गया। अब जो वर्टिकल लाइन है उसे हमें डिवाइड करना है छः डिवीजन में, सर्कल के अंदर और सर्कल के बाहर सातवां डिवीजन। आप लोग ऐसे छोटे छोटे छः डिवीजन भी कर सकते हो, या फिर नॉर्मली आईब्रोज के ऊपर से एक लाइन दो, फिर जाकर नाक के नीचे से एक लाइन दो, फोरहेड जहाँ पर ख़त्म हो रहा है वहाँ पर एक लाइन दो, तो ऐसे बड़ा बड़ा तीन लाइन हो जाएगा और नीचे चिन के लिए एक लाइन हो जाएगा। तो ऐसे आप लोग डिवीजन कर सकते हो, ठीक है। छोटे छोटे डिविजन्स करके भी कर सकते हो और ऐसे बड़े साढ़े तीन डिवीजन में भी कर सकते हो। यहाँ पर जो Loomis method का प्रोपोर्शन लाइंस है वो किया हुआ एक फ़ोटो भी मैं डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि वो देखकर आप लोग प्रैक्टिस कर पाओ और ख़ुद से भी आप लोग ट्राई करना कि रेफरेंस फोटो के ऊपर कैसे ये लाइंस ड्रॉ किया जाता है हाई पेंट में, ताकि आप लोग खुद से सीख जाओ और आप लोग किसी भी फ़ोटो में खुद से ये लाइंस ड्रॉ कर पाओ, ठीक है। तो दोनों ही ट्राई करना। तो देखो जो प्रोपोर्शन लाइन्स है वो जो हमारा रेफरेंस फ़ोटो है उसके ऊपर करीब करीब कंप्लीट हो चुका है बनाना। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जाके जो ड्राइंग है वो स्टार्ट करूँगा मेरा स्केचबुक में। सो, अगर आप लोग बिगिनर हो Loomis method में तो सबसे पहले क्या करो, बड़ा पेपर में ड्रॉ करने की प्रैक्टिस करो। मतलब छोटा नहीं, बड़ा करके ड्रॉ करो। जितना बड़ा ड्रॉ करोगे उतना ईजी होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं क्या ड्रॉ कर रहा हूँ, सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि Loomis method का शुरू ही सर्कल से होता है। फेस का साइज सर्कुलर है, तो इसके लिए पहले एक सर्कल ड्रॉ करो। सर्कल के बाद क्या करना है, फेस का एंगल ढूंढना है। इसके लिए जो वर्टिकल लाइन है उसका एंगल देखो, ऐसे पेंसिल से देख सकते हो, और उसको ही पेपर में ऐसे एंगल को लेके आओ कि कैसा है एंगल। और अगर आपके पास ऐसे बड़ा स्क्रीन नहीं है तो फ़ोन में भी कर सकते हो, फ़ोन में थोड़ा जूम करके करो, या फिर जो लैपटॉप या फिर कंप्यूटर का स्क्रीन है वो इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप लोग प्रिंट आउट निकाल कर भी कर सकते हो। प्रिंट आउट अगर निकालोगे तो थोड़ा इजी हो जाता है प्रिंटर देख कर। ओके, तो ऐसे एंगल मैंने निकाल लिया। अब क्या करना है, जो वर्टिकल लाइन है उसके ऊपर जो मार्किंग्स है वो बनाना है। मतलब फोरहेड कहाँ से है, जो आईब्रोज कहाँ से है वो, उसके बाद चिन लाइन कहाँ पर होगा, लिप्स कहाँ पर होगा, इसका जो मार्किंग है वो आप लोगों को रेफरेंस फोटो को देख देख कर ऐसे मार्क कर लेना है। ये हो जाने के बाद लाइन को थोड़ा एक्सटेंड कर दो ऐसे वर्टिकली, थोड़ा एंगुलर में होगा क्योंकि फेस ही एंगल में है। फिर क्या करना है, फिर जो भीतर का सर्कल है वो भी ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पर भीतर का सर्कल देखो, एकदम राइट साइड में जो बड़ा सर्कल है उसको टच कर रहा है और लेफ्ट साइड में ऐसे थोड़ा मिडिल पोर्शन में ही ख़त्म हो गया है। तो वो सर्कल हमें ऐसे मार्क करके कर ले रहा है, कर, कर ले रहा हूँ मैं। यहाँ पर एक चीज़ आप लोग नोटिस करोगे कि मेरा जो रेफरेंस फोटो है उसमें जूम करके सेम साइज़ में लेके आया हूँ मैं, कि मतलब जिस साइज़ में मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उसी साइज़ में मेरा रेफरेंस फोटो भी है। तो आप लोग भी वैसे ही करो। फ़ोन से देखकर अगर कर रहे हो तो फ़ोन में थोड़ा जूम कर लेना या फिर प्रिंट आउट निकाल लेना, तो बिगिनर एज ए बिगिनर बहुत ही हेल्प होता है। ओके।
सो प्रोपोर्शन लाइन ड्रॉ करना भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग ड्राइंग शुरू करेंगे। तो सबसे पहले बेसिक शेप्स से ड्रॉ करेंगे, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाएंगे, बेसिक शेप बनाएंगे। तो ड्राइंग कहाँ से शुरू करना होता है? ड्राइंग आप लोगों को हर वक्त शुरू करना होगा आईब्रोज एंड नोज से। तो आईब्रोज पहले ड्रॉ करो और उसके बाद जो आईब्रो का कनेक्टेड एरिया है वहाँ से नोज को ड्रॉ करो, ठीक है। तो यहाँ पर जो लाइंस है Loomis method का वो आप लोगों को ऐसे हेल्प करेगा कि जो चीज़ें हैं, मतलब आईब्रोज कहाँ पर बैठेगा, नाक कहाँ पर बैठेगा, वो समझने में, पर उसका जो शेप है उसे आप लोगों को रेफरेंस फोटो को देखकर ही मिलाना होगा। सबका फेस का जो साइज़ है डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ का वो सिमिलर रहता है, पर जो शेप है वो डिफरेंट रहता है। मेरा नाक और Virat Kohli का नाक एकदम ही अलग है, मतलब उसका शेप अलग है। तो आप लोगों को शेप को मिलाना है और जब ड्रॉ कर रहे हो तो आप लोगों को ऐसे नॉर्मली नहीं सोचना है कि वो तो एक नॉर्मल नाक ही है, वैसे नहीं, उसको एक यूनिक शेप की तरह समझो। अगर आप लोग उसे ऐसे यूनिक शेप समझोगे तभी आप लोग वो वाला नाक ही ड्रॉ कर पाओगे, वरना एक नॉर्मल नाक हो जाएगा और बाद में जाकर फेस मैच नहीं करेगा। सेम थ्योरी हर एक एरिया के लिए अप्लाई होता है, मतलब आँखों के लिए, नाक, कान, आईब्रो सब के लिए। तो उसका शेप को आप लोग जितना हो सके एकदम एक्यूरेट करने की कोशिश करो। जब यहाँ पर आंख ड्रॉ कर रहे हो, देखो वहाँ पर भी मैं ऐसे एक एंगुलर लाइन बना लिया ताकि दो आंख सिमिलर एंगल में रहे, सेम लाइन के ऊपर रहे। बाकी जो चीज़ें हैं वो हम लोग अब नेक्स्ट लेयर में करेंगे, मतलब बेसिक शेप हो गया, अब जाके इसमें डिटेलिंग देंगे। डिटेलिंग मतलब छोटे छोटे लाइंस जो आप बेसिक शेप में नहीं दिखा सकते, तो डिटेलिंग से भी फेस बहुत मैच होने लगता है। पर उसके पहले आपका जो प्रोपोर्शन लाइंस है और जो बेसिक शेप है वो एकदम अच्छे से ठीक ठाक होना चाहिए। तो आप लोगों को ये दो जो स्टेजेस है वो अच्छे से करना है, उससे ही आपका जो डिटेलिंग स्टेज है वो बहुत ही ईजीली हो जाएगा। ताकि क्योंकि आपका बेस ठीक ठाक हो गया है तो बाद में जाके जो डिटेलिंग्स है वो आप लोग आराम से कर पाओगे। तो फर्स्ट दो स्टेज में अच्छे से टाइम देना और यहाँ पर जाके आप लोग छोटे-छोटे जो डिटेल्स है वो, वो नोटिस करो, ठीक है। जैसे कि बालों का टेक्सचर, उसके बाद बियर्ड का शेप, उसके बाद छोटे-छोटे जो रिंकल्स है या फिर आंखों में जो छोटे-छोटे डिटेलिंग्स है वो, ये सारी चीज़ें बाद में जाकर इस स्टेज में करो। पहले से ही ये सब डिटेलिंग में मत घुसो, पहले शेप्स को अच्छे से मिलाओ, अब जाके ये सब कर सकते हो। और जब डिटेलिंग स्टेज में हो तब थोड़ा शेड्स देकर डार्क एरियाज को समझा भी सकते हो, क्योंकि अगर थोड़ा शेड ना दूँ ना उससे क्या होता है फेस उतना एक्यूरेट नहीं दिखता, क्योंकि लाइट एंड शेडो भी फेस में बहुत ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करता है। वो अगर नहीं दिखाओगे तो फेस ठीक से मैच नहीं करता, ठीक है। तो वो आप लोग कर सकते हो अपने सेटिस्फेक्शन के लिए।
क्योंकि बाद में जाकर तो हमें एकदम एक्चुअल शेडिंग करना ही है, अभी के लिए थोड़ा ऐसे कर दे सकते हो। तो देखो एकदम थर्ड स्टेज में, मतलब डिटेलिंग स्टेज में मेरा फेस करीब करीब कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग देखकर बताओ कैसा लग रहा है, ठीक है। शेडिंग मैं यहाँ पर थोड़ा दे रहा हूँ समझाने के लिए, बाद में फाइनल शेडिंग नेक्स्ट जो वीडियो मैं लेके आऊँगा उसमें दिखाऊँगा आप लोगों को। तो आप लोग अच्छे से अच्छे टाइम देकर करो। मुझे ये पूरा फेस करने में एक घंटा समय लगा, क्योंकि मैं बहुत दिनों से कर रहा हूँ, तो एक घंटा इसके लिए कम ही है। आप लोग मिनिमम दो से ढाई घंटा दो तो ही आपका जो ड्राइंग है वो अच्छा हो सकेगा। और आप लोग जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फेस ठीक होता रहेगा। अगर आप लोग एकदम ही बिगिनर हो Loomis method में तो एक ही बारी में मैच नहीं होगा, जैसे कि ग्रिड मेथड में भी नहीं होता था एक ही बारी में। पर अगर आप लोग प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपका फेस भी मैच होता रहेगा। तो I hope आप लोग को ये ट्यूटोरियल पसंद आया है। सो, अब खुद से प्रैक्टिस ज़रूर शुरू कर दो। मेरे चैनल में प्लेलिस्ट में एक पूरा Loomis method tutorial का एक प्लेलिस्ट है, बहुत सारे वीडियोस में वहाँ पर, तो वो सारे भी देख सकते हो। और ये ऐसे भी बहुत सारे मैं डिटेल में समझाए हुए वीडियो में कैसे Loomis method किया जाता है, तो वो वीडियोस देखकर भी प्रैक्टिस करो, ये भी प्रैक्टिस करो और अपना ड्राइंग हो जाने के बाद मेरे साथ शेयर कर सकते हो instagram पर। ओके, तो मेरा instagram आईडी है artistic.dipankar। instagram में जाओ, मुझे फॉलो करो, मुझे इनबॉक्स करो अपना ड्राइंग्स, या फिर टैग भी कर सकते हो अपने ड्राइंग्स में, मैं ज़रूर देखूंगा। और अगर कुछ बताना हो तो मैं बता भी दूंगा। सो I hope आप लोगों को ये ट्यूटोरियल पसंद आया, और अगर इसका शेडिंग ट्यूटोरियल आप लोग चाहते हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और नीचे कमेंट करना। जितना जल्दी लाइक जल्द से जल्दी हो जाएगा उतना जल्दी मैं जो शेडिंग ट्यूटोरियल है वो भी लेके आऊँगा। तो ज़रूर लाइक करना और मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, ठीक है। और हाँ, अगर आप लोग आर्ट कंपटीशन के बारे में अभी तक नहीं पता है आप लोगों को, तो ये वाला वीडियो ज़रूर देख लो, आर्ट अनाउंसमेंट वीडियो है ये, तो ये अच्छे से देखकर आप लोग पार्टिसिपेट ज़रूर कर लो। लास्ट डेट है थर्टीथ नवंबर, तो अच्छे से देख लेना video. For now I am Deep signing off, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए do artistic and be artistic.